नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्कूल एकेडमी के day of two days programme में। दोस्तों, आज का हमारा विषय है विश्व रक्तदाता दिवस। चलिए सबसे पहले जानते हैं विश्व रक्तदाता दिवस के इतिहास के बारे में। दोस्तों, दुनिया के महान वैज्ञानिक कार्ल लैंडस्टीनर का जन्म 14 जून अठारह सौ अड़सठ को ऑस्ट्रिया में हुआ था। कार्ल लैंडस्टीनर ऑस्ट्रिया के एक जीव वैज्ञानिक तथा चिकित्सक थे। सन 1901 में उन्होंने रक्त समूह मतलब कि ब्लड ग्रुप की खोज की थी। इसके अलावा इन्होंने 1908 में पोलियो वायरस और उन्नीस सौ सैंतीस में आरएच कारक की खोज की। 1930 में फिजियोलॉजी और मेडिसिन के क्षेत्र में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। कार्ल लैंडस्टीनर के सम्मान के रूप में इनके जन्मदिन के दिन ही विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं विश्व रक्तदाता दिवस के महत्व के बारे में। विश्व रक्तदाता दिवस मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य यह है कि लोगों को स्वेच्छा से रक्तदान करने के लिए प्रेरित करना। दोस्तों, स्वेच्छा से किया गया रक्तदान ब्लड बैंकों में पर्याप्त मात्रा में ब्लड की उपलब्धता बनाए रखेगा, जिससे हर ज़रूरतमंद को ब्लड आसानी से उपलब्ध हो सके। विश्व रक्तदाता दिवस मनाए जाने का एक उद्देश्य यह भी है कि लोगों को रक्त की महत्ता के बारे में बताया जा सके और दिन प्रतिदिन रक्त की कमी से मरने वाले लोगों की जान को बचाया जा सके। दोस्तों, इस बार के विश्व रक्तदाता दिवस का थीम है सुरक्षित रक्त बचाए जीवन, और विश्व रक्तदाता दिवस का नारा है रक्त दें और दुनिया को एक सेहतमंद जगह बनाएं। चलिए अब जानते हैं दोस्तों कि कौन सा व्यक्ति रक्तदान कर सकता है। कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष से अधिक हो और वजन 45 किग्रा से अधिक हो रक्तदान कर सकता है। चलिए अब जानते हैं कि कौन से व्यक्ति रक्तदान नहीं कर सकते। एचआईवी से संक्रमित व्यक्ति रक्तदान नहीं कर सकता। अगर किसी व्यक्ति को पूर्व में हेपेटाइटिस बी या हेपेटाइटिस सी जैसे रोग हुए हों तो उन्हें भी रक्तदान नहीं करना चाहिए।